Welcome to computer class. आज की क्लास में हम आपके chapter number five word formatting में पेज नंबर फोर्टी टू पर हैं, जहाँ पर आज हम पढ़ने वाले हैं फॉर्मेट पेंटर के बारे में। फॉर्मेट पेंटर आपका क्या होता है, इसका यूज़ करते हैं हम अपने फॉर्मेटिंग को करने के लिए। फॉर्मेटिंग मतलब मैंने आपको पहले भी समझाया है, मतलब अपने जो हमारा शब्द है, हमारा कोई वर्ड है, उसको उसको कोई अलग इफ़ेक्ट देने के लिए, किसी अलग तरीके से उसका यूज़ करने के लिए। मान लो आपने कोई शब्द लिखा है, आप चाहते हो वो डिफरेंट कलर का आए, उससे बड़े आकार का आए, मतलब बड़े साइज़ का आए, अलग तरीके से आए, टेढ़ा मेढ़ा लिख कर आए, कोई भी स्टाइल का यूज़ हम फॉर्मेट पेंटर में कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स उठाने होंगे, जैसे यहाँ पर आपके पास स्टेप्स ये हैं। Step number one, select the text that has the formatting that you want to copy. क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको शब्द को सिलेक्ट करना है। मैंने आपको पहले वाली क्लास में प्रैक्टिकल करके भी दिखाया था, तो उसी तरह आपने क्या करना है, सिलेक्ट करना है अपने टेक्स्ट को। Step number two, on a home tab in clipboard group click format painter. आपको क्लिपबोर्ड ग्रुप पर जाना है, जो आपको पहले से ही मैंने सिखाया हुआ है। उसके बाद आपको फॉर्मेट पे जाना है। जैसे ही आप फॉर्मेट पे जाओगे, आपके पास इस तरह से जो नीचे ड्राइंग है, इस तरह से आपके पास एक बॉक्स खुल जाएगा। इस बॉक्स में आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं जिसे मैं आपको धीरे-धीरे करके समझाऊंगी। Use the brush to paint over the selected text to apply the formatting. आप ब्रश का यूज़ कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट में जो आपने शब्द को सिलेक्ट किया है उसे कलर करने के लिए। To stop formatting, stop formatting को रोकने के लिए, स्टॉप मतलब होता है रोकना। प्रेस ई एस सी, आपको ई एस सी को प्रेस करना है अगर आप रोकना चाहते हैं अपनी फॉर्मेटिंग को। बट अब हम फॉर्मेटिंग करना सीखेंगे। अब आपके पास ज़रूरी काम आता है, मेन काम आता है कि आपको कैसे करना है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ पर एक नीचे ड्राइंग बनी है जिस पे क्या लिखा है, F O N T font and size, S I Z E size. Font का मतलब होता है जो आपके शब्द आपने लिखे हुए हैं उसे आप किस तरह के स्टाइल में लिखना चाहते हैं, सिंपल स्टाइल में लिखना चाहते हैं या कोई और तरीके से आप लिखना चाहते हैं। और फॉन्ट साइज़ का मतलब होता है आपके शब्द का आकार, कि आप शब्दों को कितना आकार देना चाहते हैं। मतलब छोटा शब्द लिखना चाहते हैं तो आठ नौ काफ़ी है आपके लिए, अगर आप बड़ा लिखना चाहते हो तो बीस, पंद्रह, पच्चीस, पचास, इस तरह से आप अपने फॉन्ट के साइज़ को, मतलब अपने शब्दों के आकार को चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास दिया है फॉन्ट स्टाइल एंड इफ़ेक्ट। अब आपको फॉन्ट के स्टाइल और इफ़ेक्ट्स के बारे में यहाँ पर दी हुई है। अब आपको इसके लिए क्या करना है, आपको font size and effect, font स्टाइल्स होते हैं आपके शब्दों को लिखने की कला। और इफ़ेक्ट मतलब होते हैं उसमें हम अलग अलग चीज़ें भी डाल सकते हैं। जैसे आप नीचे डायरेक्ट यहाँ पर जो ड्राइंग दी है उसमें आप देख सकते हो जो एक रेड सा बॉक्स बना है जिसमें बी, आई और यू लिखा है। क्या लिखा है? बी, आई और यू. बी का मतलब होता है बोल्ड, आई का मतलब होता है इटैलिक एंड यू का मतलब होता है अंडरलाइन। अब अगर आप बी पे क्लिक करते हो, पहले आपको क्या करना है, अपने शब्द को सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको क्या करना है, बी को क्लिक करना है। तो आपका क्या हो जाएगा, वो शब्द आपका बोल्ड हो जाएगा। बोल्ड मतलब क्या, थोड़े डार्क कलर में लिखकर आएगा। अगर आपने इटैलिक पे प्रेस किया है तो उसका मतलब क्या होगा, वो जिस तरह से ये आई टेढ़ा लिखा है इसी तरह से आपके शब्द क्या हो जाएंगे, थोड़े टेढ़े टेढ़े लिखकर आ जाएंगे। अंडरलाइन का मतलब होता है जैसे आप कई शब्द अंडरलाइन यहाँ लिखा हुआ है, इसके नीचे क्या एक लाइन दी है, अंडरलाइन का मतलब आप सभी को पता है। तो जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके शब्द के नीचे इस तरह से एक लाइन आ जाएगी, मतलब वो शब्द आपका अंडरलाइन हो जाएगा।